नमस्कार वन इंडिया हिंदी में आपका स्वागत है आज 8 जून है आज के दिन दुनिया भर में विश्व महासागर दिवस यानि की वर्ल्ड ओशन डे मनाया जा रहा है ऐसे में जानना हमारे लिए बेहती जरूरी है कि महासागरों की हमारे जिंदगी में कितनी एहमियत है और ये दिन हमारे लिए क्यों खास है वर्ल्ड ओशन डे मनाने का मकसद ये है कि हम जान सकें कि महासागर हमारे लिए कितने एहम है महासागरों से हमें कई तरह की दवाईयां मिलती है जिसमें लाइफ सेविंग से लेकर कैंसर तक की दवाईयां शामिल है इसलिए हमारी जिम्मधारी बनती है कि हम महासागर के अस्तित्व को बनाए रखने और इनके बच्चाने में अपना योगतान दे आपको बता दे इस बार वर्ल्ड ओशिन डे की थीम है महासागर में मौजूद लाइफ और लाइवली हुड से चुड़े तत्यों के बारे में आम जन तक जानकारी पहुंचाना लोगों में ये जागुता पैदा करना कि ये महासागर ही है जो पूरी दुनिया में प्रोटीन मुहया कराने का सबसे बड़ा जर्या है महासागर एकोनोमी मजबूत करने और रोजकार देने में भी एहम रोल अधा करते हैं एक अनुमान के मुताबिक दुनिया के 40 मिलियन लोग 2030 तक महासागर आधारित इंडस्ट्री से चुड़े होंगे महासागर धर्टी की सतह का करीब 71 फिसदी हिस्से को कवर करता है ये पूरे ग्रह को गर्मी ले जाने वाली महासागरी धाराओं के साथ ग्रह की 50 फिसदी ऑक्सीजन प्रदान करके ग्रह को गर्म रखता है इसके महासागर की भूमिका का जश्न मनाने के लिए सब्तराष्ट और अंतराष्टरी कानून 8 जून को वर्ल्ड ओशन डे के रूप में मनाती है वर्ल्ड ओशन डे की शुरुआत साल 1992 में रियो डी जनेरियो में अर्थ सब्मिट में प्रस्तावित की गई थी ये विचार दुनिया के साज़ा महासागर और मनुष्यों के समुद्र से व्यक्तिगत्य संबंद का जश्न मनाने के लिए सामने आया था आपको बता दे पिशली साल की तरह COVID-19 महामारी के चलते इस साल भी विश्व पर्यावरंड दिवस वर्चुली ही मनाया जाएगा